Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपीएसआई का Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके एग्जाम यूपीएसआई के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन सर आपके सामने, काली घटा का घमंड घटा, पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए कि इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। काली घटा का घमंड घटा, तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देखो, जहां एक शब्द की आवृत्ति कई बार आती है और वहां पर अर्थ दोनों ही जगह अलग अलग होता है, तो वहां पर आपका यमक अलंकार होता है। तो इसलिए पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। सब्ज बाग दिखाना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जल्दी बताओ सर। सब्ज बाग दिखाना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी बताइए। तो सब्ज बाग दिखाना इस मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा वह आपका क्या हो जाएगा? झूठे वादे करना, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प उम्मीद का विलोम शब्द है? जल्दी बताइए, उम्मीद का विलोम शब्द कौन सा है? तो उम्मीद का जो विलोम शब्द है वह है आपका मायूसी, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कोई बच्चा लगातार दो तीन दिन से मेरे से कमेंट में बोल रहा था कि सर लास्ट ईयर जो एग्जाम हो चुकी हैं उनके प्रैक्टिस सेट आप प्रोवाइड करवा दीजिए, Hindi और जीके जो, जो, जो जो भी आपका सब्जेक्ट है। तो ये जो आपका पेपर ये लास्ट ईयर वाला ही है जो 2017 में एग्जाम हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि लोकायतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया था? तो ये दिया गया था आपका सुमित्रा नंदन पंत को। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? जल्दी बताइए। तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? कुटुंब। कुटुंब शब्द जो है वो एक पुल्लिंग शब्द है, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवाद, संगम, संतोष, संस्कार, संयुक्त आदि शब्दों में उपसर्ग। उपसर्ग वो हैं जो किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं, तो इनमें उपसर्ग आपको बताना है। तो इन शब्दों में कौन सा उपसर्ग होगा? सम उपसर्ग होगा, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन कीजिए। आराम से वीडियो को पॉज कीजिए, फिर आप इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प का चयन, तो सही आंसर हो जाएगा आपका तलवार एक उपयोगी शस्त्र है, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा सर। कौन सा ऑप्शन? तीसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप घर बैठे यूपीएसआई की तैयारी करना चाहते हैं तो Hindi बिल्कुल टॉपिक वाइज मैं आपको अनअकैडमी पर कंप्लीट करवा रहा हूं, वो भी सुबह ग्यारह बजे डेली क्लास होती है। संधि आज ही आपका स्टार्ट हुआ है और ये टॉपिक अभी आपका चलेगा जिसमें स्वर संधि आपका स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा कि Free Special Class है, पता नहीं कैसे पढ़ा रहे होंगे।
मैं आपसे कह रहा हूँ और आप ये समझ लीजिए कि मैं आपको फोर्सफुली कह रहा हूँ कि एक बार आओ मेरे कहने से और देखो कि वहाँ पर मैं आपको कितने अच्छे तरीके से पूरा टॉपिक कंप्लीट कर रहा हूँ। अगर आपको वहाँ पर कुछ समझ में ना आए तो वहीं से क्लास को आप क्या करना, बैक आ जाना क्लास में और मुझे रेटिंग का ऑप्शन आए ना तो बिल्कुल डिसलाइक कर देना और भयंकर तरीके से डिसलाइक करके आ जाना। लेकिन एक बार आओ क्लास में, जब आप क्लास में आओगे ना तो आपके जाने की इच्छा नहीं होगी, क्योंकि इतने अच्छे तरीके से मैं आपको हर चीज़ कंप्लीट करवा रहा हूँ। अगर आप पहली बार अनअकैडमी की ऐप को डाउनलोड कर रहे हैं तो आपको सर क्लास अनलॉक करना पड़ेगी मेरी, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, ठीक है। फिर भी कोई दिक्कत हो तो कमेंट में पूछ लेना, और कमेंट में जवाब नहीं दे पा रहा हूं तो इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है तो इंस्टाग्राम पे पूछ लेना। आप देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कीजिए। जब कंधे पर फिल इन द ब्लैंक्स का भार पड़ेगा तब फिल इन द ब्लैंक्स का भाव मालूम पड़ेगा। ये क्वेश्चंस आपका, ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे गए। तो आपका जो सही आंसर होगा वह क्या हो जाएगा, जब कंधे पर गृहस्थी का भार पड़ेगा तो आटे दाल का भाव मालूम पड़ेगा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। इनमें से कौन सा शब्द अंग्रेजी में अपनाया गया जिसका अर्थ भिन्न होता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका जगन्नाथ, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा, ठीक है ना। जैसे मैं आपसे बोल दूं, देखो जगन्नाथ शब्द अंग्रेजी में अपनाया गया, इसका अर्थ जो है वो भिन्न होता है। Hindi में ये जग और नाथ से बना है। जग का अंत होता है आपका क्या, जल्दी बताओ। जग का मतलब होता है आपका आ, संसार, या अंग्रेजी में इस जग का अर्थ क्या होता है, जो लोटा होता है, आपने देखा होगा जग अलग ही होता है, यानी कि जो शब्द है जग, Hindi में इसका अर्थ होता है आपका संसार, और अगर हम बात करें अंग्रेजी में तो जग इस प्रकार से होता है, देखा होगा आपने, तो आपका समझ रहे। तो जगन्नाथ एक शब्द है जिसको अंग्रेजी भाषा में अपनाया गया और इसका अर्थ जो है वहाँ पर अलग होता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो शुद्ध है, बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, Option number D, Gandhi ji ईश्वर के पक्के भक्त थे, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट है। दिए गए विकल्पों में से कौन सा स्मरण का विलोम शब्द है? स्मरण का विलोम शब्द आपको बताना है, तो स्मरण का विलोम शब्द होगा विस्मरण, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सुधी शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर बहुवचन बन जाएगा? तो सुधी शब्द के अंत में अगर हम जन जोड़ दें, सुधी जन, तो ये एक बहुवचन बन जाएगा, पहला ऑप्शन करेक्ट। अमृत और विष किसकी रचना है? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अमृत और विष किसकी रचना है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, Option number B Amritlal Nagar, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से विकल्प में त्रुटि नहीं है, यानी कि जो बिल्कुल शुद्ध है।
तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए। पहला ये ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल शुद्ध है, करेक्ट है। तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है। देखो फिर से आपका वही आ गया, जहाँ एक शब्द की आवृत्ति एक से अधिक बार आए लेकिन अर्थ जो है वो अलग अलग हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। तो यहाँ भी यमक अलंकार होगा। खराद पर चढ़ना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? खराद पर चढ़ना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा जांच में आना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प संक्षिप्त का विलोम शब्द है? संक्षिप्त का विलोम शब्द, तो संक्षिप्त का विलोम शब्द हो जाएगा विस्तृत, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन करेक्ट। प्रत्यक्ष का आपको समानार्थी शब्द बताना है, प्रत्यक्ष का समानार्थी शब्द, तो प्रत्यक्ष का समानार्थी शब्द हो जाएगा साक्षात, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। चरण कमल बंदो हरिराई पंक्ति में चरण कमल का अर्थ क्या है? जल्दी बताओ, चरण कमल का अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा कमल के फूल जैसे पैर, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। खिचड़ी शब्द कैसा शब्द है? खिचड़ी शब्द, देखो खिचड़ी शब्द हुआ, ये खिचड़ी शब्द जो है वो एक तत्सम शब्द है, चौथा ऑप्शन तत्सम शब्द नहीं होगा। जैसे खिचड़ी हुआ, खिड़की हुआ, लोटा हुआ, ठीक है, ये शब्द देशब शब्द है, यानी कि खिचड़ी भी देशब्द होगा, तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट है, चौथा नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि उचित शब्द का विलोम कीजिए, चयन कीजिए। औद्योगिक शुद्ध वर्तनी में किस प्रकार से लिखा जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जल्दी बताओ, औद्योगिक आप किस प्रकार से लिखेंगे? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? जल्दी बताओ। इस लोकोक्ति का सही अर्थ है कि किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी कार्य अन्य कार्य में लग जाना, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरी अक्ल चकराने लगी, वाक्य में आए मुहावरे का अर्थ बताइए। अक्ल चकराने का सही अर्थ क्या है? अक्ल चकराना यानी कि कुछ समझ में ना आना, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से अंगना का समानार्थी शब्द बताइए। अंगना का समानार्थी शब्द, तो अंगना का समानार्थी शब्द होगा आपका स्त्री, चौथा ऑप्शन करेक्ट। स्त्रीलिंग शब्द होते हैं कौन से? जल्दी बताओ। तो जो नक्षत्रों के जो नाम होते हैं, नक्षत्रों के नाम वे आपके स्त्रीलिंग में गिने जाते हैं, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट होगा। नक्षत्रों के नाम जैसे आपका भरणी, कृतिका, रोहिणी, ठीक है, आद्रा, आश्लेषा, मघा, स्वाति, चित्रा, ये सभी आपके स्त्रीलिंग में गिने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरदास और नंददास की काव्य रचनाओं की भाषा कौन सी थी?
जल्दी बताइए सर। सूरदास और नंददास की काव्य रचनाओं की भाषा कौन सी थी? सही आंसर हो जाएगा आपका ब्रज भाषा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। इन वाक्यों को सही क्रम में लगाइए और आपको बताना है लगा करके, ठीक है। रावण तो सिर्फ रावण है, रावण फिल इन the blanks दुनिया में इस नाम से कोई दूसरा आपको व्यक्ति नहीं है, आपको इसको बिल्कुल स्यूटेबल सेंटेंस में बनाना है। देखो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? रावण जैसा, यहाँ पर जैसा आएगा, रावण जैसा दुनिया में इस नाम का कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है। राम तो बिल्कुल मिल जाएंगे, या राम तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन रावण नहीं, यानी कि पहले बी आएगा फिर डी आएगा। रावण तो सिर्फ रावण है, राजाधिकारी लंकापति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं, यानी कि बी डी ए सी क्या आएगा? बी डी ए सी कौन से ऑप्शंस में दिया? तीसरे ऑप्शंस में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सालों बाद उसका प्रवासी पति लौटा है, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उनको ही विशेषण कहते हैं। प्रवासी शब्द जो है वो विशेषण होगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पक्षी, पक्षी शब्द जो है वो एक पुल्लिंग शब्द है, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से कौन सा निशीथ का अर्थ है? निशीथ का अर्थ क्या होता है? तो निशीथ का अर्थ होता है सर आधी रात, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। काजल की रेख सी कतार है खजूर की, इस पंक्ति में अर्थ अलंकार का कौन सा भेद झलकता है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? उपमा, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रेम अनदेखी राहों की तरह ही आकर्षक होता है, वाक्य का काल पहचानिए, इस वाक्य में कौन सा काल है? प्रेम अनदेखी राहों की तरह आकर्षक होता है, वाक्य का काल पहचानिए, तो इस वाक्य में सामान्य वर्तमान काल है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। किसी का या किसी की फिल इन the blanks पाकर उसके प्रति फिल इन the blanks का भाव प्रकट करना, फिल इन the blanks के स्थान पर स्यूटेबल वर्ड आपको बताना है। किसी की सहायता पाकर उसके प्रति कृतज्ञता का भाव प्रकट करना आवश्यक है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पहले में सहायता आएगा, दूसरे में कृतज्ञता आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द में गण का प्रयोग कर बहुवचन नहीं बनाया जा सकता है? नेता का बहुवचन क्या नेता गण होता है? बिल्कुल होता है। भक्त का भक्तगण गण होता है? बिल्कुल होता है। शिक्षक का शिक्षक गण होता है। देवी का देवी गण नहीं होता है। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट, देवी जन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? थर्टी एट। चक्षु है, ऊष्ट है, चक्षु आंख का है, ऊष्ट ऊँट का है, दधि दही का है, सिंगार ये जो है वो एक तत्सम नहीं है, तद्भव है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको फिल इन द ब्लैंक्स स्थान भरना है। परभ्रत फिल इन द ब्लैंक्स का पर्याय है, किसका पर्यायवाची है? परभ्रत।
तो परभृत्य जो है ये आपका कोयल का पर्यायवाची है सर, पहला ऑप्शन करेक्ट। लास्ट क्वेश्चन, प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके लास्ट ईयर पूछे जा चुके हैं। वीडियो आपको कैसी लगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।